सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स दस हज़ार के बजट में। एक है वीवो की तरफ से, वीवो का Y12S जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया वीवो ने, इसकी कीमत है दस हज़ार। दूसरी तरफ है इसी कीमत में मिलने वाला रेडमी की तरफ से रेडमी का 9 Prime, ये भी आपको दस हज़ार में मिल जाएगा। तो दोनों का रेट सेम है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं 9 Prime के साथ दस हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं। बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बढ़िया हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो ये mobile type C cable support करता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर छोटा सा, जिसके अंदर आपको आउटपुट दिया गया है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर तो इसके साथ आपको नहीं मिलता, सिंपल दस वाट का ही दिया गया है। अगर अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 Prime के साथ दस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो फिर भी बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। चार्जर, डेटा केबल की बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और टाइप सी केबल भी मिल जाती है। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप इतने ही पैसे वीवो के Y12S पे खर्च करते हैं तो दस हज़ार में वीवो के साथ क्या क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले मिलता है इसके अंदर एक मिनी बॉक्स ही, जिसमें अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, और कार्ड में लगा हुआ है पीछे एक सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद दिया गया है कवर, इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, ज़्यादा बेटर कवर है वीवो के साथ। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं। बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी अच्छी है, लेकिन दोस्तों कमी ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई। वीवो का Y12S type C cable support नहीं करता। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर सिंपल, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी वैसी ही है और इसके अंदर आपको आउटपुट वही दिया गया है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर इसके साथ आपको नहीं मिलता। तो ये सारा सामान आपको मिलता है वीवो के साथ। अब दोस्तों देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं रेडमी के 9 Prime के साथ, क्योंकि उसके अंदर आपको एक खूबी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, उसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है जो इसके साथ नहीं मिलती। तो सेम रेट में बॉक्स के कंटेंट्स आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं 9 Prime के साथ, इस चीज़ में 9 Prime अच्छा है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है प्लास्टिक के टाइप का, लेकिन वीवो के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन दिया गया है। आप देख सकते हैं ब्लैक के साथ इसमें कुछ इस तरीके से लाइनिंग्स दी गई हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं। थोड़ा सिंपल आपको डिज़ाइन मिल जाता है 9 Prime का, बाकी दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है प्राइम के डिज़ाइन की वो आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसके अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है, तो स्क्रैचेस कम आते हैं रेडमी पे वीवो के कंपैरिजन में। लेकिन दोस्तों लुक वाइज शाइनी बहुत ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन तो वीवो का ही है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो वीवो में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिलती है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 Prime के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा इसका भी आठ मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको रेडमी के 9 Prime के अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इन दोनों के कंपैरिजन में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है रेडमी के 9 Prime के अंदर ही। कैमरे को लेकर 9 Prime ज़्यादा अच्छा है वीवो के Y12S से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे क्लियरली वीवो ही ज़्यादा बढ़िया है डिज़ाइन में रेडमी से। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा दिया गया है साढ़े छः इंच का। इन दोनों के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की डिस्प्ले मिल जाती है। लेकिन दोस्तों वीवो के अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है और रेडमी के 9 Prime के अंदर आपको I P S full H D plus display मिल जाती है। तो क्वालिटी आपको ज़्यादा बेटर दी गई है 9 Prime के अंदर, लेकिन एक्चुअल में जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। रेडमी के 9 Prime में आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। वीवो के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। फिर भी इन दोनों में मुझे यूज़ करने में थोड़ा सा ज़्यादा स्मूथ लगा रेडमी का 9 Prime. अब दोस्तों दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो दोनों के अंदर आपको एक जैसे ही दिया गया है, नॉच वाला, और एजिस बेजल्स अगर आप देखेंगे तो वो भी आपको बराबर ही मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले का साइज़ और डिज़ाइन तो दोनों के अंदर एक जैसा है, लेकिन अगर आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे डिस्प्ले के कलर्स और ब्राइटनेस, वैसे वो आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं, लेकिन थोड़ी सी ब्राइटनेस जो है वो वीवो की डिस्प्ले की ज़्यादा अच्छी है रेडमी से। तो वीवो की डिस्प्ले में ये खूबी ज़्यादा अच्छी दी गई है, ब्राइटनेस आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। और दूसरी तरफ रेडमी के 9 Prime के अंदर आपको ये खूबी ज़्यादा अच्छी दी गई है, फुल एच डी प्लस display है। इन दोनों मोबाइल्स को लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है दोनों में इस तरफ। अच्छी खूबी यह है दोनों के अंदर आपको सिम की ट्रे ऐसी दी गई है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों में बिल्कुल सेम जगह पर। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर वीवो के अंदर आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। ये जो पावर का बटन है यही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है।
Redmi के 9 Prime में पावर के बटन के अंदर नहीं दिया गया, बैक पैनल पे मिलता है। ऊपर से देखेंगे तो वीवो में प्लेन डिज़ाइन है, लेकिन रेडमी के अंदर आपको noise cancellation mic, IR blaster भी दिया गया है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप रेडमी के 9 Prime से चला सकते हैं। दोस्तों 9 Prime के अंदर आपको एंड्रॉइड का 10 वर्जन दिया गया है, लेकिन वीवो के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड 11। ये खूबी आपको वीवो में ज़्यादा अच्छी दी गई है। दोस्तों वीवो के Y12S के अंदर आपको 10,000 में दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज, लेकिन रेडमी के 9 Prime में आपको 10,000 में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज आपको रेडमी के 9 Prime के अंदर ज़्यादा मिल जाती है वीवो के Y12S से, सेम रेट के अंदर। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो वीवो में आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, रेडमी के 9 Prime के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, बैटरी में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो वीवो में आपको मिलता है Snapdragon four thirty nine processor, Redmi 9 Prime के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए, हैंग होने की दिक्कत कम चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर दिया गया है रेडमी के 9 Prime के अंदर ही। प्रोसेसर को लेकर, हैवी यूज़ को लेकर यही मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है वीवो के Y12S से। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको वीवो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। एक में ये खूबी है full H D plus display है और दूसरे में डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो ये आपके ऊपर मैटर करता है। लेकिन दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो आप वीवो ही खरीदिएगा। डिज़ाइन जो है इस मोबाइल का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके लिए मोबाइल का लुक वाइज डिज़ाइन ही बहुत मैटर करता है तो, तो आप वीवो ही खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए, परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप रेडमी का 9 Prime लीजिएगा। इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो भी आप रेडमी का 9 Prime लीजिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। और दोस्तों अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन अगर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो आप 9 Prime खरीदिएगा रेडमी का। इसके अंदर आपको सेम रेट में रैम और स्टोरेज वीवो से ज़्यादा दी गई है। तो दोस्तों तीन खूबियां हैं वीवो के अंदर। एक तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन बहुत बढ़िया दिया गया है जो इसकी सबसे बड़ी खूबी है। दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले अच्छी मिल जाती है और तीसरा इसके अंदर आपको बैटरी बढ़िया दी गई है। तो अगर आपको ये तीन खूबियाँ चाहिए तो आप वीवो का Y12S ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों पांच खूबियाँ हैं रेडमी के 9 Prime के अंदर। एक तो इसके अंदर आपको बैटरी बढ़िया दी गई है, दूसरा इसके अंदर आपको full H D plus display मिल जाती है, तीसरा इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और पांचवा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा दी गई है। तो दोस्तों देखा जाए वैसे सेम रेट में आपको ज़्यादा खूबियाँ मिल जाती हैं रेडमी के 9 Prime के अंदर। तो अगर आपको वीवो पे ही भरोसा है और आपको वीवो की ये तीन खूबियाँ पसंद आई तो आप वीवो का Y12S ले सकते हैं।
बाकी इन दोनों के कंपैरिजन में Redmi का 9 Prime ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसके अंदर आपको खूबियाँ ज़्यादा दी गई हैं। टाइप सी केबल भी है इसके साथ और I R blaster भी मिल जाता है। मुझे पर्सनली दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में Redmi 9 Prime ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।